नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए एपिसोड में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा चमत्कारी नुस्खा बताने वाले हैं जिसे जानकर आप वाकई दंग रह जाएंगे। दोस्तों, ये एक ऐसा नुस्खा है जिससे कमजोरी हो या सीने में जलन, मात्र सिर्फ एक चुटकी, जी हाँ, मात्र सिर्फ एक चुटकी से ही आप हमेशा के हमेशा के लिए फिट हो जाएंगे। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं हींग की। जी हाँ दोस्तों, चाहे ऑफिस का तनाव हो या फिर बार बार सीने में जलन, ऐसे में सिर्फ एक चुटकी हींग के इस्तेमाल से आप बिल्कुल स्वस्थ और बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों, नुस्खा बताने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि अगर आपने अब तक हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो इसे नीचे जाके लाल बटन को दबाकर अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम आपके लिए लाते हैं ज़बरदस्त Tips जिससे आप घर पर ही अपनी औषधि बना सकते हैं और एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। तो दोस्तों, बिना वक्त गंवाए हम डायरेक्ट आते हैं नुस्खे की तरफ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मेरे हाथ में है अभी एक हींग की डिब्बी। दोस्तों, आमतौर पर मार्केट में बहुत तरह की हींग होती है और हींग सारी ही आप कोई सी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एमडीएच की हींग ली है। आपको मैं दिखाता हूँ हींग का स्वाद और उसकी गंध कैसी होती है। दोस्तों, हींग आमतौर पर खाने में डाला जाता है और इसका इस्तेमाल हमेशा देखा जाता है कि खाने को स्वादिष्ट और जिन लोगों को पेट की एसिडिटी की समस्या होती है वो लोग खाने में अक्सर हींग डाला करते हैं। दोस्तों, हींग आप कोई से भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो बाज़ार में उपलब्ध है। अब आते हैं नुस्खे की तरफ। दोस्तों, कई बार दिन भर की थकान या ऑफिस का तनाव शरीर पर हावी हो जाता है और हमें पता भी नहीं चलता। इसके परिणाम स्वरूप हमेशा शरीर में कमजोरी छाई रहती है और कई बार तो इस कमजोरी के कारण सीने में जलन तक हो जाती है। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही होता है तो इसे बिल्कुल भी नजर नज़रअंदाज ना करें। इसके बजाय आप इसका ट्रीटमेंट करें और आप ट्रीटमेंट करने के लिए डॉक्टर के पास जा सकते हैं, वरना हम तो हैं ही आपके पास, क्योंकि हम आपके लिए आसान सा घरेलू नुस्खा लेके आए हैं इन सभी परेशानी से छुटकारा पाने के लिए। क्योंकि आपका शरीर एक मशीन की तरह काम करता है जो नियमित रूप से आपका काम करता है, लेकिन अचानक से जब कोई चीज़ अनसंतुलित होती है तो हमारा तबीयत एक तरह से उस पर असर पड़ता है, खराब होने लगती है। फिर डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, एसिडिटी, जोड़ों में दर्द की तकलीफ शुरू हो जाती है।
तो ऐसे में शरीर में कमजोरी इन सभी बीमारियों की शुरुआती लक्षण माना जाता है। तो इस एक लक्षण को इन बीमारियों में बदलने से बचाने के लिए रोज आपको एक चुटकी, जी हाँ, सिर्फ एक चुटकी हींग का इस्तेमाल करना है। इसके इस्तेमाल से आपको इस सम, इन सभी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, इस्तेमाल क्या कैसे करें? सबसे पहले आपको रोज एक गिलास गुनगुना पानी लेना है। जी हाँ दोस्तों, पानी लेने के बाद फिर आपको इसमें एक चुटकी हींग मिलानी है। मैं दिखाता हूं आपको। आपने ली एक चुटकी, मात्र सिर्फ एक चुटकी हींग, और आपने इसको अपने पानी में डाल दिया। आप देख सकते हैं मैंने इस हींग को पानी में डाल दिया है। उसके बाद आपको एक चम्मच लेनी है और इसे अच्छे से मिलाना है। आपको इसका सेवन करना है रोज। इससे बाद इससे थकान और तनाव आपका दूर हो जाएगा। साथ ही खाना अच्छे से पचता है और जिससे सीने में जलन की शिकायत बिल्कुल नहीं होती। इसके अन्य फायदे जो मैं आपको बता रहा हूं वो ये ये हैं कि हींग का इस्तेमाल करने से दांतों का दर्द ठीक हो जाता है। दांतों में दर्द है तो आप इसे नींबू की कुछ बूंदों के साथ मिलाकर प्रभावित दांत पर भी लगा सकते हैं। इससे बहुत ज़्यादा फायदा होने लगता है। दोस्तों, आपको इस पानी को नियमित रूप से मात्र सिर्फ एक हफ्ते तक इस्तेमाल करना है। इससे आप अपने दिनचर्या में एक कमाल का परिवर्तन महसूस करेंगे और आपको ये हींग एक तरह से सभी तरह की इन परेशानियों से, कमजोरियों से, जलन से बिल्कुल छुटकारा दिला देगी। दोस्तों, ये बहुत ही उत्तम नुस्खा है, सस्ता नुस्खा है और बहुत ही कारगर नुस्खा है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ, ताकि वो भी अगर इन सभी परेशानियों से जूझ रहे हैं तो वो भी इस वीडियो के साथ उन सभी से परेशानियों से दूर हो सके और एक स्वस्थ जीवन जी सके। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट के माध्यम से हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें। हम जल्द मिलेंगे अपनी अगली वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.